जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज हम microsoft excel के कुछ formula के बारे में जानेंगे, जिसमें पहला formula है ई डेट। दोस्तों ई डेट formula के थ्रू हम एक्सपायरी डेट को निकाल सकते हैं। हमारे पास मैन्युफैक्चरिंग डेट है और कितने मंथ बाद वो प्रोडक्ट एक्सपायर करने वाला है वो मंथ है। तो दोस्तों हम यहाँ पे आसानी से एक्सपायरी डेट निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको formula लिखना है equal to E date, bracket open करना है। ओपन करने के बाद आपको स्टार्ट डेट डालना है, तो स्टार्ट डेट में हम मैन्युफैक्चरिंग डेट डालेंगे, कॉमा देंगे। कॉमा देने के बाद वो मंथ डालना है जितने मंथ बाद प्रोडक्ट एक्सपायर होगा, तो मंथ देंगे, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और इंटर प्रेस करेंगे, तो यहाँ पे एक्सपायरी डेट निकल करके मिल जाएगा। अब हम यहाँ कर्सर रखेंगे और नीचे की तरफ ड्रैग कर लेंगे तो टोटल एक्सपायरी डेट आपको निकल करके मिल जाएगा। तो दोस्तों ये formula है ई डेट formula. अगला formula जानेंगे जिसको बोलते हैं सम formula, जिसे जोड़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं। मान लिया जाए A B C D E F G का एक डाटा है, यहाँ पे टोटल निकालना है। तो टोटल निकालने के लिए हम formula यूज करेंगे equal to sum, bracket open करेंगे, number one, number two, number three, इस डाटा में हम इस रेंज को सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट को बंद करेंगे और इंटर करेंगे तो हमें टोटल निकल करके मिल जाएगा। अगला formula है दोस्तों sum x M Y two के नाम से, जिसमें हमें क्या है कि पहले वैल्यू से दूसरे वैल्यू को माइनस करके और जो अंक मिलता है उसका स्क्वायर हमें मिल जाता है। तो हम यहाँ पे क्या टाइप करेंगे, equal to S U M sum x M Y two, bracket open करेंगे। अब एरे वन में पहला डाटा डालेंगे, कॉमा देंगे, एरे टू में दूसरा डाटा डालेंगे, ब्रैकेट बंद करके इंटर करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू नौ मिल जाएगा। मतलब सात में से चार माइनस करेंगे तो हमें तीन आंसर प्राप्त होगा और तीन का अगर स्क्वायर करेंगे तो तीन तीन नौ हमें आंसर मिल जाएगी। तो इसे बोलते हैं sum x M Y two. दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो घर बैठे कंप्यूटर सीखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching.